हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BC और AD क्या है, इनमें क्या अंतर है, और आजकल जो हम टर्मिनोलॉजी यूज़ कर रहे हैं CE and BCE वो क्या है। क्या ईसा मसीह का जो जन्म है वो 0 वर्ष में हुआ था, और BC से अगर हम AD में वर्ष निकालना चाहें कि भाई इतने टाइम पीरियड से इतने टाइम पीरियड के बीच में कितने वर्ष हुए हैं, तो देखिए मैक्सिमम लोग इसमें गलती करते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि ये वर्ष आप कैसे निकाल सकते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए आज की वीडियो के बाद ये विश्वास दिलाता हूं आपको कि BC और AD से रिलेटेड कोई भी आपको समस्या नहीं आने वाली है। देखिए आप सभी ने देखा होगा कि जब हम लिखते हैं India got freedom in AD 1947, अगर मैं बात करूं तो 147 लिख देते हैं, लेकिन अगर आपने लिखा होगा, देखा होगा कि ईस्वी में हुआ था, या Asoka was born in 304 BC या 304 ईसा पूर्व। अगर आप हिस्ट्री पढ़ते हैं तो ये टर्मिनोलॉजीज आपको रेगुलरली देखने को मिलती होंगी, लेकिन काफ़ी समस्या होती है कि भाई ये है क्या, हम इनको आज के टाइम से कैसे लिंक करें, तो ये चीज़ें आपको आज पता चलने वाली हैं। देखिए BC, BCE, AD और CE, इन सारी चीज़ों को हम इस कह सकते हैं कि नंबर लाइन के माध्यम से समझने वाले हैं। देखिए आप लोगों ने अपने बहुत ही पांचवीं छठी के टाइम में नंबर लाइंस कॉन्सेप्ट देखा होगा। हम जीरो को एक रेफरेंस पॉइंट मान लेते हैं, वहाँ से जो भी लेफ्ट साइड में नंबर्स होते हैं उनको हम नेगेटिव नंबर्स बोल देते हैं, और जो भी नंबर्स इस रेफरेंस पॉइंट के राइट साइड में होते हैं उनको हम पॉजिटिव नंबर्स बोल देते हैं, या पॉजिटिव इंटीजर्स, जो भी आपको उचित लगे। तो यानी अगर हम पॉजिटिव की बात करें तो देखिए हम बात कर रहे हैं आगे के समय के लिए, यानी हम वर्तमान और वर्तमान से आगे की बात कर रहे हैं। और अगर हम नेगेटिव नंबर्स की बात करें तो यहाँ पर आप उनका आइडिया लगा सकते हैं कि जो पहले का है, पूर्व का, तो यानी इनको हम BC, इसलिए यानी before Christ. अब इनकी फुल फॉर्म भी देखेंगे हम पहले कि BC का मतलब क्या है। BC का मतलब है before Christ. देखिए एक दौर था जब जो क्रिश्चियंस थे वो पूरे वर्ल्ड पर हावी थे और उनकी जो कह सकते हैं कि सोच थी वो भी पूरे वर्ल्ड पर हावी थी। तो उन्होंने एक्चुअली अपने ईसा मसीह, जिनको वो इष्ट मानते थे, अपना गॉड मानते थे, उनके जन्म से ये डेट का निर्धारण कर दिया कि भैया ये हमारे ईसा मसीह का यहाँ पर जन्म होता है, इससे पहले का जो भी टाइम पीरियड है वो हम BC लिखेंगे, यानी before the birth of Jesus Christ. यानी उन्होंने रेफरेंस पॉइंट जो माना वो माना जीसस का बर्थ। तो जो उससे पहले के ईयर्स हैं तो उसको हम यहाँ पर BC बोलेंगे। और जो AD है, यानी अब बहुत से लोग क्या बोलते हैं कि इसको वर्ड यूज करते हैं कि जैसे भाई before Christ और आफ्टर डेथ, यानी उनकी डेथ के बाद। लेकिन ये एक टोटली रॉन्ग कॉन्सेप्ट है, ऐसा नहीं है।
AD का मतलब होता है Anno Domini. देखिए ये एक लेटिन फ्रेज है जिसका मतलब होता है in the year of Lord, यानी भगवान का जन्म का वर्ष मान सकते हो आप इसको। उनके भगवान कौन थे, उनके इष्ट कौन थे, लॉर्ड कौन थे, तो वो थे ईसा मसीह। तो देखिए यहाँ पर उनका यही कहना है कि जो भी इस रेफरेंस पॉइंट से, यानी यहाँ पर जीसस का बर्थ होता है, उससे पहले के जो ईयर्स हैं आप उनको BC बोलेंगे और जो भी उनके बाद के ईयर्स हैं आप उनको AD बोलेंगे। यहाँ तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। देखिए जब हम लेफ्ट साइड में चलते जाते हैं तो देखिए सबसे पहले क्या होता था, वहाँ पर माइनस वन पहले आता है, माइनस टू बाद में आता है, फिर माइनस थ्री आता था नंबर लाइन में। तो देखिए यानी जन्म से अगर हम वापस चलना शुरू करें तो देखिए ये जो कॉन्सेप्ट है ये हमेशा माइनस वन पहले, माइनस टू, माइनस थ्री ऐसे चलता है। और पॉजिटिव साइड में चलेंगे तो plus one, plus two, plus three ऐसे आगे की तरफ चलता रहेगा। तो देखिए नंबर जो लिखे गए यहाँ पर जीरो से पाँच सौ, पाँच सौ से हज़ार, हज़ार से पंद्रह सौ, पंद्रह सौ से दो हज़ार, यानी ये जो है बैक साइड में चलते हैं और यहाँ पर ये आगे की तरफ चल रहे हैं। अब आप कहोगे लेकिन आजकल जो हिस्ट्री की बुक्स हैं या और भी कई जगह देखा गया हमने, तो ये BC और AD जो है कम यूज़ हो रहा है, आजकल BC और CE ज़्यादा यूज़ हो रहा है। तो इसका मतलब क्या है? देखिए जब ये बनाए गए तो उस टाइम पे क्या है, मैंने बताया कि क्रिश्चियंस का बोलबाला था, लेकिन कुछ ऐसे लोग थे स्पेशली जो यहूदी थे, ज्यूज थे, उन्हों या सेकुलर लोग थे, तो उनके दिमाग में आया कि भाई हम इनके लॉर्ड को, इनके गॉड को क्यों माने, हमें तो नहीं मानना है, तो हम क्या करते हैं। तो उन्होंने क्या बोला कि लगभग रेफरेंस पॉइंट यही रहने दो, इससे पहले का जो है उसको हम लिखेंगे BCE, जो अभी तक आप BC पढ़ते थे उसको इन्होंने BCE कर दिया। अब ये क्या, देखिए यहाँ पर क्राइस्ट नाम का यूज नहीं होगा, यहाँ होगा बिफोर commonera, यानी ये commonera से पहले का समय है। और यहाँ को इन्होंने स्टार्ट कर दिया कि यहाँ से ये रेफरेंस पॉइंट है, इसके बाद का जो टाइम होगा वो CE होगा, यानी commonera या current era उसको बोला जाएगा। यानी जो पहले BC था उसको BCE कर दिया गया और जो पहले AD था उसको अब CE कर दिया गया है। बाकी सब चीजें लगभग सेम है, ईयर्स भी जो हैं सेम है यहाँ पर। An important reason for adopting BCE and CE is religious neutrality, यानी जो मैंने आपको बताया कि ये जो धर्म से रिलेटेड चीजें थी उस वजह से इसका नामकरण चेंज हुआ। अब है सबसे इंपॉर्टेंट चीज वेयर टू यूज, यानी ये जो आप BC और AD है इनको यूज कैसे करते हैं, मैक्सिमम लोग इसमें गलती करते हैं। जी हाँ, देखिए आप देख रहे होंगे कि जब मैंने लिखा 1100 BC, यानी ईसा, अगर मैं BC और AD के कॉन्सेप्ट में बात करूं तो यानी ईसा मसीह के जन्म से 1100 साल पहले, ठीक है, यहां तक। तो देखिए BC आप देख रहे होंगे कि BC मैंने लास्ट में लिखा है नंबर के, लेकिन जब मैं AD की बात कर रहा हूं, ईसा मसीह के जन्म के 1066 वर्ष बाद, तो देखिए यहां पर मैं क्या कर रहा हूं, यहां पर मैंने AD पहले लिखा है। तो जो रियल कॉन्सेप्ट है वो ये कहता है कि आपका जो BC है वो नंबर के बाद आएगा और जो AD है वो हमेशा नंबर से पहले आएगा। लेकिन अगर हम बात करें CE और BCE में, तो देखिए यहाँ पर दोनों ही दोनों यहाँ पर नंबर्स के बाद आते हैं। तो देखिए एकमात्र अगर हम बात करें तो AD ऐसा है जहां पर जब हम इसको अगर नोट करते हैं नंबर से ये पहले आता है, बाकी जो और भी BC है, CE या BCE है वो देखिए नंबर के बाद लिखे जाते हैं। अब आते हैं हम अपने दूसरे क्वेश्चंस पे। भाई आपने बोला कि ईसा मसीह का जन्म ये है, इससे पहले का जो भी है वो BC है, इसके बाद का जो है वो AD है। अब ये बताओ ये जन्म, इनका जन्म क्या जीरो पे हुआ था? जीरो ईयर्स यानी जीरो कोई वर्ष था जिसमें इनका जन्म हुआ था या नहीं? तो देखिए ये बात हम देखते हैं। तो actually there is no year zero, यहाँ पर कोई भी जीरो वर्ष जो है नहीं है। The calendar goes straight from first BC to first AD, एक BC से लेके सीधा यहाँ पर एक AD चले जाते हैं। तो ये जो जीरो था यहाँ पर इसका यूज नहीं किया गया है। Complicating the process of calculating years. अब इससे क्या हो जाता है, जो हम ईयर्स कैलकुलेट करते हैं तो उसमें थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन आ जाता है, जो मैं अब आपको नेक्स्ट एग्जाम्पल्स के माध्यम से बताने वाला हूं। देखिए अगर आपको निकालना हो कि भैया 1 जनवरी 200 BC, अगर मैं डेट लिखना चाहता हूं तो जस्ट इस चीज़ के लिए मैंने डेट लिखी यहाँ पर ताकि आपको आसानी हो कि यानी डेट यहाँ पर 1 जनवरी ही है दोनों में, तो आप इसको छोड़ सकते हैं। यानी अगर आप देखें कि 200 BC, BC है तो देखिए लेफ्ट साइड में आएगा और 700 AD, इनके बीच में कितने वर्ष हुए, तो आप बोलेंगे भैया यहाँ से यहाँ तक 200, 200 प्लस 700 यानी 900, टोटल जो है यहाँ पर 900 ईयर्स हो जाते हैं। लेकिन अगर मैं कहूँ कि नहीं, इसका आंसर आएगा 899। तो देखिए यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया कि जो जीरो रेफरेंस पॉइंट था वो यहाँ पर एक से लेके एक BC से लेके एक ED चला जाता है, तो जो जीरो था वो यहाँ पर मिसिंग था, लेकिन हमने वो भी ऐड कर लिया है, तो लास्ट में उसको हमें माइनस करना पड़ेगा। लेकिन अगर हम BC टू BC बात करें, यानी इस लाइन से अगर हम इधर ही रह जाते हैं लेफ्ट साइड में, तो हमको ऐड नहीं करना पड़ता है। लेकिन अगर हम ये लाइन क्रॉस कर जाते हैं तो हमें यहाँ पर एक जो ईयर है वो माइनस करना पड़ेगा अपने आंसर से। I think समझ में आ गया होगा। अब दो क्वेश्चंस मैं आपके लिए देता हूं, आप देख सकते हैं। Find the difference between 2000 BC to 1200 BC। अब दोनों के दोनों देखिए आप क्या हैं, एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है, यानी इसका इसमें कोई रोल नहीं है। तो अगर हम BC की बात करें तो देखिए माइनस में होता है, यहाँ पर 1200 BC आएगा और यहाँ पर 2000 BC आएगा।
अब इनके बीच में डिफरेंस कितना हुआ, तो आप देखेंगे 2000 और ये 1200। तो हम क्या करते हैं, इसमें से इसको माइनस कर लेंगे। जैसे ही इसको आप माइनस करोगे तो आपको आंसर निकल के सामने आ जाएगा कि भैया इनके बीच में, क्योंकि 800 साल का डिफरेंस है तो यहाँ पर कोई भी यहाँ कह सकते हैं कि माइनस नहीं करना पड़ेगा। लेकिन अगर हम यही क्वेश्चन देखें दोबारा से, अब 200 BC से लेके 200 BC यहाँ पर होगा और 600 AD यहाँ पर होगा, इनके बीच में देखें तो आपको लगेगा कि भैया 200 प्लस 600 800 आंसर आना चाहिए, लेकिन इसका आंसर 799 आएगा। रीजन मैं आपको बता चुका हूं कि ये जो रेफरेंस पॉइंट है 0, ये कोई ईयर नहीं माना गया है और 1 BC से बाद में सीधा 1 AD लाया गया है। तो जब भी हम इस लाइन को क्रॉस करेंगे, रेफरेंस पॉइंट को क्रॉस करेंगे, तो हमारे आंसर में से एक माइनस किया जाएगा। देखिए ये थी पूरी जानकारी BC और AD से रिलेटेड, जिसको हम ईस्वी या ईसा पूर्व, या अगर मैं आज के टाइम में बात करूं तो common era and before common era use करते हैं। ए टू जेड जानकारी आपको इसके बारे में मैंने दी है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है, आपको लगता है कि ये वीडियो जानकारी पूर्वक है और इसको हम अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं, तो ज़रूर करिए। अगर आपको ये प्रयास पसंद आ रहे हैं तो देखिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोस को शेयर कीजिए ताकि ये जानकारी मैक्सिमम लोगों तक पहुंच सके। चलिए फिर मिलेंगे ऐसी ही वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।